मैं आपको बताने जा रहा हूं कि वेमेन के अंदर गल्स के अंदर सेस्ट के दोरान दर्थ यान पेन क्यों होता है तो वेमेन के अंदर पेन होटे के कई कारण हो जते हैं सबसे पहला क्या होते है कि बिमारी होती वर्वो डैनिया उसके क्या होता है उसके नर्ष के इंदर कुछ केंकल डिरेज्मेंट के वैसे उनका जनेटीला बहुत सेंस्टियो हो जाता है और टर्च में भी पेन करता है ज़सकोल वर्वो डैनिया सेकें सखिंव उसके जो पाल की जो अब्रों मसन को चाज़ां एक इस हो नहीं से नहीं सेक्टाइए वो जब आंप你 है जाता है यह hold close जाता है और उसके कुछ भी जा नहीं सकता है वो normally opening से एक अंदर जो होता है pelvic floor muscle contract कर जाती है this condition called vaginismus तो vaginismus दो तरक होसता है यह होसता कि severe vaginismus उसे इतना tight जाता है जाना कि even एक उंगली भी नहीं जासती है the penis तो कभी निजासता है तो जैसे men try to both pain होता है और women पुरापी तो पिरेंटर से नहीं पाता है अगर वेजनिसमस माइड होगा, पार्सिल होगा, तो उसके अंदर एक उमली चला जाएगा, दो भी जाजता है, पर जैसे मैं उमली टालने कोशी चलता है, तो अरॉंड इतना जाने के बाद, लगता है कुछ से रोक रहा है, और ऐसे मैं अगर मैं तो पिनिस फोर्ष करेगा, तो पिनिस चलत जाएगा, बट वेजनिसमस को पीन होगा, एंज्वामेंट नहीं होगा, तो वेजनिसमस सीवियर होचता है, जिसमें सेक्स होईने पाता है, नॉमली वेजनिसमस सुसाइटी में 2% वेजनिसमस होता है, और ये सेक्स नहोंने पाने का, साधिक बाद ये सेक् तो पेनिस चला जाता है but deep वजाइना के एंट्री के बाहर अंदर वहां पेन होता है इसे कई कारण उसते हैं like pelvic inflammatory disease मैंने वजाइना के आसपास uterus का आसपास infection होना या endometriosis मतलब की uterus के आसपास blood घठा जाना या होसता की vaginismus partial vaginismus में भी यह पेन होता है third dryness और वजाइना किसे भी वजाइना वजाइना ड्राइनिस होगी तो उसको पेन होगा फिर होसता की इवन vaginismus पार्सल होगा पेंटेट हो जाएगा पर पेन करेगा फिर होता की hormone कमी कोई से डाइनेस, hormone कमी कोई से less enjoyment किसे भी वजाइस सा वजाइना करेगी तो पेन होगा फिर अंदर कोई ओवेरियन कोज हो, enlargement हो, uterus enlargement हो इस सब कारण क्या होता है पेन करते है फिर उस तक उसको verbal vaginitis infection हो तो इस सब कारण पेन का है तो अगर कोई women कोई दर्ध हो रहा है सेक्स से दोरान तो पहले उनको गायनीक डॉक्टर्स चेक करना जिए कि उसको कोई infection कोई अंदर uterus, ovary की दिख्कत नहीं है और अगर गायनीक बोलते ही कि तुम सब नॉमल हो तो फिर आपे सेक्स प्रस्लिस दिखाएं प्रोबली आपको कुछ है वेजनिसमर्स, वलोडाइनिया यह साइको सेक्स प्रावर्म है जिसको की सेक्स थेरपी, दवाएं और एक्सरसाइज से 2-3 मेन में ठीक किया जाजता है तो जब भी ऐसे प्रेशन आते हैं तो इतो हमनों गायनीक डॉक्टर्स चेकर आ देते हैं उनको उसके ला कुछ हॉर्मोन चेक करते हैं फिर डिटेल सेक्स कांसली करने जानों, अगर अगर वजनीस्टम से शपर कर रही हैं जिसे अगर वजनीस्टम संर को में आया में बाहर आया अगर वेजनेस बसेशने करते हैं जिसे अगर वेजनिसमें से सफर कर रही है तो आप निराश मत हो प्रॉपर सेक्स कांसुरिक सेक्स तेरापी और कुछ मेंचिन के बाद कुछ महीनों में पक्का पूरी ज़साब ठीक हो जाएंगे बसरते आप प्रॉपर इस एक्साइजिक फॉलो करें अगर डर्क्यमारा की ह हीमत मैं कुछ डाल नहीं हूं बहुत प्रॉपर करेंगा तो तो मुश्किल है बट समझ के पूरी कंडिशन समझ करके प्रॉपर सेक्स तरह पे एक्साइज फॉलो करें कुछ मेंदी में आप ठीक हो जाएंगे तो अगर फिर भी कोई क्वेरी हो आप हमें कॉंट्रेट करें वोग बाल नूमबर 989180390 पर या रिट अगराट आप एमिल इड इन फो इन फो आट थे राट उन छिंहर्मों छिंटर न रॉपर आप यह न फो इन फो आप दित्ट झाल ङोरम डिटों अर में विजल टीट सेक्स हॉर्मों थे लोड इन ले मीं बाड आप हैंगे नंगर इस प्राव्डम को आप समझ करके और डॉक्टर मिल के अपने इलाज कराके एक हैपी सेक्षवल और हैपी मेरी लाइग जी सकते हैं